नमस्कार दोस्तों हीना खान नचबलिये में बॉइफरिंड रॉकी के साथ लगाएंगे ठुमके जब से नचबलिये सीजन नौ के नए सीजन के इनाउंस्मेंट की गई है तब ही से लोग काफी जादा एक्साइटेड नजर आ रहे हैं अब हो भी क्यों ना आखिरकार सब जानना चाहते हैं कि शो में कौन-कौन सी जोड़ी अपने नच के जलवे दिखाने वाली है आपको बता दे कि अभी शो के बारे में बस इतनी सी जानकारी दी गई है कि इस डांसिंग रियालिटी शो के जज के तौर पर सलमान खान और केट्रीना काफ नजर आएंगे इसे बीच इस पॉपुलर डांस रियालिटी शो से जो जुड़ी जानकारी है वो हमारे हाथ लगी है जिसको सुनकर इस शो के फैंस काफी जादा खुश हो जाएंगे एक रिपोर्ट में हमें ये पता चला है कि नचबली नौ के मेकर्स ने हीना खान को शो का हिस्सा बनने के लिए अप्रोच किया है ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि शो में सलमान और केट्रीना के जल्वे के बाद कमॉलिका यान की हीना खान अपने बॉ cabbage रौकी के साथ अपने डांस का तड़का लगा सकती है अगर ये खबर सई साबित होती है कि ये पहली बार होगा जब हीना खान अपने रियल लाइफ बॉइफरिंड रॉकी के साथ स्क्रीन्स शेयर करती हुई नज़र आएंगी इसी बहाने से लोगों को इस कपल की लव स्टोरी को और भी ज़ादा करीब से जानने का मौका मिलेगा हालकि अभी तक हीना या फिर रॉकी ने इस खबर पर कोई भी रियाक्शन नहीं दिया है और ना ही इस बात से इंकार किया है वैसे ये भी हो सकता है कि हीना शो का हिस्सा ना बन पाए क्योंकि वो फिलहाल अपने बॉलिवुद डेबियो फिल्म में वियस हैं जिसके वज़ा से वो अपनी टीवी शो कसौटी जिंदगी की दो को भी समय नहीं दे पा रहे हैं आपको ये भी बता दे कि हीना खान कलर्स के चर्चित रियालिटी शो यानि के बिग बॉस 12 का हिस्सा रही हैं इससे पहले वे तमाम टीवी सीरियल्स का हिस्सा रही हैं बिग बॉस सीजन 12 के बाद उनकी इमेज थोड़ी सी नेगेटिव हो गई थी जिसका फाइदा उठाते हुए उन्होंने टीवी सीरियल कसोटी जिन्दगी की दो में बतौर विलन की वापसी किये यानि की कमॉलिका बन कर उन्होंने लोगों का दिल जीता है उन्होंने अपनी negative image का किस तरीके से फाइदा उठाये ये सच में बहुत ही अच्छी बात है reality show यानि की नचबली की बात करें तो एक बार फिर से एक साल बाद वापसी करने जारे इस show का जो concept है वो काफी जादा बदला हुआ है और इस बार इस show में पुराने contestant भी आपको नज़र आ सकते हैं और नए contestant भी आपको नज़र आ सकते हैं देखा जाएगा कि आखरकार जो नचबली है जो इतना जादा लोगों का फेवरिट रहा है इतना जादा लोग इसे पसंद करते हैं या अगर मैं डांसिंग की बात करू या फिर मैं काफी जादा टी आर पी मिली थी उन शोस को तो देखते हैं इसमें concept जो format है काफी जादा लग है तो यह माना जा रहा है कि इसकी जो टी आर पी होगी वो और भी जादा अच्छी होगी पिछले सीजन से अगर आप भी excited है इस reality शो के लिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में ल कि मूल्यूस